दिल थाम कर बैठिए, क्योंकि आज बारी है आप सबके चहेते शर्लक होम्स की कहानी की। हमारे चैनल पर इस सीरीज़ की ऑलमोस्ट सारी कहानियाँ मौजूद हैं। बस कुछ ही कहानियाँ हैं जो अपलोड होनी बाकी हैं और उन्हीं कहानियों में से एक आज आप सुनने वाले हैं, जिसका नाम है the adventure of the dying detective. तो बिना देर किए शुरू करते हैं अपनी कहानी। शर्लॉक होम्स की मकान मालकिन मिसेस हडसन बेचारी बड़ी ही दुखी औरत थी। इसके दो कारण थे। पहला तो उनके फर्स्ट फ्लोर वाले फ्लैट में आए दिन आवारा लोगों का जमावड़ा लगा रहता था और ऊपर से दूसरी बात ये कि उनके सनकी और झक्की किराएदार ने उनकी नाक में दम करके रखा हुआ था। वो किराएदार जिसकी जिंदगी में डिसिप्लिन नाम की तो कोई चीज थी ही नहीं, अव्वल दर्जे का आलसी और बड़ी ही बेढंगी सी दिनचर्या वाला, और ऊपर से कोढ़ में खुजली ये कि वो घर के अंदर ही रिवॉल्वर चलाने की प्रैक्टिस किया करता था, जिसकी वजह से सारी दीवारों में छेद ही छेद हो गए थे। उसे वक्त बेवक्त ऊंची आवाज में म्यूजिक बजाने का भी बड़ा शौक था और आए दिन अजीबोगरीब साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स करता रहता था। मारपीट और लड़ाई झगड़े में तो हमेशा आगे रहता था और उसकी इन सारी बुरी आदतों ने मिलकर उसे पूरे लंदन का सबसे घटिया किराएदार बना दिया था। लेकिन इन सारी बातों के बावजूद वो काफ़ी भारी भरकम किराया देता था और मुझे इस बात पर भी कोई शक नहीं है कि वो मकान भी उसी रकम से खरीदा गया होगा जो होम्स किराए के तौर पर चुकाता था। और ये उन दिनों की बात है जब मैं उसके साथ रहा करता था। हमारी मकान मालकिन बेचारी बड़ा हैरान परेशान रहती थी, लेकिन उसके बाद भी होम्स की लाइफ में कभी भी दखल अंदाजी नहीं करती थी, चाहे वो कितना भी बवाल क्यों ना मचाए। असल में हम ये भी कह सकते हैं कि मिसेस हडसन उसे काफ़ी पसंद करती थी, क्योंकि वो औरतों के साथ बड़ी ही तमीज़ और तहजीब से पेश आता था। एक बहादुर और जवान मर्द होने के बावजूद उसने आज तक कभी किसी औरत पर बुरी नज़र नहीं डाली थी। मैं अच्छी तरह से जानता था कि मिसेस हडसन उसकी बड़ी ही इज्जत करती हैं और इसीलिए मेरी शादी के एक साल बाद जब उन्होंने मेरे घर पर आकर मेरे दोस्त की बुरी हालत का किस्सा मुझे सुनाया तो मुझसे रहा नहीं गया। मिसेस हडसन ने मुझसे कहा, वो मर रहा है डॉक्टर वॉटसन, पिछले तीन दिन से उसकी हालत बहुत ही नाजुक है। मुझे नहीं लगता कि उसके बचने की कोई उम्मीद है। उसने डॉक्टर को बुलाने से भी मुझे मना कर दिया है। आज सुबह जब मैंने उसे देखा तो उसके चेहरे पर सिर्फ हड्डियां ही हड्डियां नजर आ रही थीं। उसकी चमकदार आंखें जिस तरह से मुझे देख रही थीं, मैं बर्दाश्त नहीं कर पाई। तब मैंने उससे कहा, आप चाहे माने या ना माने मिस्टर होम्स, पर मैं इसी वक्त डॉक्टर को बुलाने जा रही हूँ। और तब जानते हैं उसने क्या कहा?
उसने कहा, अगर ऐसी बात है तो वॉटसन को बुला कर लाओ, और इसीलिए अब आप जल्दी से मेरे साथ चलिए सर, वरना आप फिर उसे कभी जिंदा नहीं देख पाएंगे। मिसेस हडसन के मुंह से शर्लॉक का ये हाल सुनकर मैं हैरान रह गया। मुझे उसके बीमार होने के बारे में ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था। कहने की ज़रूरत नहीं कि मैं उसी वक्त अपना कोट और हैट पहनकर मिसेस हडसन के साथ चल पड़ा। उनके घर की तरफ जाते हुए मैंने उनसे शर्लॉक के बारे में और बातें भी पूछी। उन्होंने कहा, मुझे ज़्यादा तो कुछ नहीं पता, बस इतना मालूम है कि वो रॉथरहाइथ के किसी केस पर काम कर रहा था, नदी के पास वाली गली में, और जब से वो वहाँ से लौटा है तभी से बीमार है। बुधवार के दिन वो बीमार पड़ा था और तभी से बिस्तर पर है। तीन दिन से उसने अन्न का एक दाना या पानी का एक घूंट तक नहीं पिया है। ओह माय गॉड, तो आपने डॉक्टर को फ़ोन क्यों नहीं किया मिसेस हडसन? वो मुझे करने ही नहीं देता था सर। आपको तो पता है वो कितना ज़िद्दी है और उसकी बात टालने का साहस मेरे अंदर नहीं है। लेकिन मुझे लगता है कि अब वो ज़्यादा दिन जी नहीं पाएगा। मिसेस हडसन ने ठीक ही कहा था। शर्लॉक वाकई में काफ़ी बीमार था। नवंबर की धुंध की हल्की रोशनी में शर्लॉक होम्स के रूम में एक अजीब सी उदासी फैली हुई थी। मुझे उसका कमज़ोर और मुरझाया चेहरा दिखाई दिया, जो अपने बिस्तर पर लेटा मेरी तरफ देख रहा था। उसकी हालत देखकर मेरी रीढ़ की हड्डी में एक ठंडी लहर सी दौड़ गई। उसकी आंखें तेज बुखार से जल रही थीं। दोनों गाल बुखार की वजह से अंगारे की तरह लाल थे। होठों पर पपड़ी जमी हुई थी। उसके पतले हाथ लिहाफ के ऊपर से कांपे और उसकी आवाज़ ऐसी सुनाई दी जैसे किसी गहरे कुएं से आ रही हो। जब मैं रूम में आया तो वो एक बेजान लाश की तरह पड़ा था, लेकिन मुझे देखते ही उसकी आंखों में चमक सी आ गई और उसने तुरंत मुझे पहचान लिया। आओ वॉटसन, लगता है हमारा बुरा वक्त चल रहा है, उसने बहुत ही कमज़ोर आवाज़ में कहा, जो उसके पहले वाले बेफिक्र अंदाज से एकदम अलग था। मुझे उसकी हालत देखकर रोना आ रहा था। मैं उसकी तरफ बढ़ते हुए बोला, मेरे प्यारे दोस्त। लेकिन इससे पहले कि मैं कुछ और कहता या उसके और करीब जाता, उसने पूरी ताकत से चिल्लाते हुए कहा, पीछे हटो, एकदम पीछे हट जाओ। अगर तुम मेरे पास भी आए वॉटसन, तो तुम्हें इस घर से अभी की अभी बाहर जाना होगा। लेकिन क्यों शर्लॉक? क्योंकि मैं ऐसा चाहता हूं। क्या ये वजह काफी नहीं है? लेकिन मैं यहां तुम्हारी मदद करने आया हूं होम्स। हाँ बिल्कुल, लेकिन मेरी मदद तुम तभी कर पाओगे जब मेरी बात मानोगे। हाँ ठीक है होम्स, मैं तुम्हारी हर बात मानूंगा, लेकिन तुम मुझे अपने पास आने से मना क्यों कर रहे हो?
क्योंकि इसमें तुम्हारी ही भलाई है वॉटसन। मैं जानता हूँ कि मुझे क्या बीमारी हुई है। ये सुमात्रा की एक बीमारी है जिसे कुली डिजीज़ कहते हैं। इसका कोई इलाज नहीं है। ये बीमारी एकदम जानलेवा है और बहुत तेज़ी से फैलती है और छूने से भी फैलती है। बस इसीलिए वॉटसन, तुम मुझसे दूर रहो, एकदम दूर। इतना कहते कहते वो एकदम से उत्तेजित हो गया था और अपने पतले लंबे हाथों को हिलाते हुए मुझे अपने से दूर रहने का इशारा कर रहा था। मैंने उससे कहा, माय गॉड होम्स, तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारी इस बात का मेरे ऊपर कोई असर होगा? अगर कोई अजनबी भी होता तुम्हारी जगह तो मैं जरा भी परवाह नहीं करता। तो तुम ये बात सोच भी कैसे सकते हो कि तुम्हारी ये बात अपने दोस्त के लिए अपनी ड्यूटी करने से मुझे रोक सकती है? मैं दोबारा से उसकी तरफ बढ़ा, लेकिन उसकी गुस्से से भरी आंखें मुझे घूरने लगीं और मुझे फिर से रुक जाना पड़ा। अगर तुम वहीं रुको तो ही मैं तुमसे बात करूंगा वॉटसन, अगर नहीं तो अभी की अभी मेरे रूम से बाहर निकल जाओ तुम। होम्स के अंदर कुछ ऐसी खास बातें थीं जिनकी मैं दिल से कद्र करता था और इसीलिए उसकी हर बात को चुपचाप मान लिया करता था। बेशक मुझे उसकी कई बातें समझ में नहीं आती थीं, लेकिन मैंने आज तक कभी उसका विरोध नहीं किया था। लेकिन इस वक्त मेरे अंदर का डॉक्टर जाग उठा था। मैं उसकी हर बात मानता हूँ, लेकिन इस वक्त नहीं मानूंगा। इस वक्त मैं सिर्फ एक डॉक्टर हूँ और वो है मेरा मरीज। इसीलिए मैंने कहा, देखो होम्स, तुम अपने होश में नहीं हो। बीमार आदमी बच्चों जैसा जिद्दी हो जाता है। मैं तुम्हारा इलाज करने आया हूँ और तुम चाहे बुरा मानो या भला, लेकिन मैं तुम्हें तुरंत चेक करके तुम्हारा ट्रीटमेंट शुरू कर रहा हूँ, अभी की अभी, समझे? अब उसकी आंखों में मुझे और भी तीखा गुस्सा नजर आया। उसने कहा, अगर मुझे डॉक्टर की ज़रूरत है तो कम से कम कोई ऐसा तो हो जिस पर मुझे भरोसा हो। ये बात मेरे दिल पर तीर की तरह लगी। तो क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है होम्स? तुम्हारी दोस्ती पर तो पूरा भरोसा है वॉटसन, लेकिन जो सच है वो सच है, और वो सच ये है कि तुम सिर्फ एक आम डॉक्टर हो और तुम्हारी क्वालिफिकेशन भी कोई खास नहीं है और ना ही तुम्हें ज़्यादा एक्सपीरियंस है। मुझे ये सब कहते हुए बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन क्या करूं, तुम्ही ने मुझे बोलने पर मजबूर किया है। होम्स के मुंह से ऐसी कड़वी बातें सुनकर मेरा दिल जैसे टुकड़े टुकड़े हो गया। तुम ऐसी बातें कभी नहीं बोल सकते होम्स, अगर तुम अपने ठीक हाल में होते, और इसीलिए अब मुझे तुम्हारी हालत का अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया है। अगर तुम्हें मेरे ऊपर भरोसा नहीं है तो ठीक है, मैं तुम्हारा इलाज नहीं करूंगा, लेकिन मैं सर जैस्पर या पेनरोज फिशर में से किसी को बुला लेता हूँ। तुम्हें डॉक्टर की ज़रूरत तो हर हाल में है ही। और ये बात मैं तुम्हें बता दूं कि अगर तुम्हें ये लगता है कि मैं यहाँ खड़े होकर चुपचाप तुम्हें मरने दूंगा तो तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो होम्स। होम्स ने रुंधे हुए गले से जवाब दिया।
मैं जानता हूँ वॉटसन कि तुम्हें मेरी बात बुरी लग रही है, लेकिन मैं तुम्हें समझाता हूँ कि तुम्हारी नॉलेज कितनी लिमिटेड है। क्या तुम टैपनुली बुखार के बारे में कुछ जानते हो? ब्लैक फॉर्मोसा करप्शन के बारे में कुछ पता है तुम्हें? नहीं होम्स, मैंने इन दोनों के बारे में कभी नहीं सुना। वही तो मैं कहना चाहता हूँ। ईस्ट में कई तरह की बीमारियाँ फैलती हैं। अभी कुछ दिनों पहले एक मेडिको क्रिमिनल एंगल वाले केस पर काम करते हुए मैंने काफ़ी कुछ सुना और सीखा और उसी के दौरान मुझे ये बीमारी लग गई। अब तुम इसमें कुछ नहीं कर सकते हो वॉटसन। इस बात के जवाब में मैंने कहा, हो सकता है ना कर सकता हूँ, लेकिन मुझे मालूम है कि डॉक्टर एंस्ट्रे, जो ट्रॉपिकल बीमारियों के सबसे बड़े एक्सपर्ट हैं, आजकल लंदन में हैं। मैं अभी जा रहा हूँ और उनको लेकर आता हूँ। इतना कहकर मैं जाने के लिए दरवाजे की तरफ मुड़ा ही था कि अचानक मुझे एक तगड़ा झटका लगा। शर्लॉक किसी शेर की तरह छलांग लगाकर मेरे सामने आकर खड़ा हो गया और पलक झपकते ही उसने दरवाजे का लॉक लगा दिया और फिर अगले ही पल वो वापस अपने बिस्तर पर पड़ा हाँफ रहा था। तुम मुझसे ज़बरदस्ती चाबी नहीं ले सकते वॉटसन। अब कैसे जाओगे बोलो? मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा। मैं जानता हूँ कि तुम मेरे भले के लिए ही ये सब कर रहे हो, लेकिन मुझे थोड़ा टाइम दो। अभी नहीं, अभी चार बजे हैं वॉटसन, तुम छः बजे चले जाना। ये क्या पागलपन है होम्स? सिर्फ दो ही घंटे की तो बात है वॉटसन। तुम मेरे कहने से सिर्फ छः बजे तक इंतज़ार नहीं कर सकते क्या? मैंने गुस्से से पैर पटकते हुए कहा, मेरे पास और कोई चॉइस है भी तो नहीं, मजबूरी में मुझे इंतज़ार करना ही होगा। शुक्रिया वॉटसन मेरी बात मानने के लिए, और तुम ना मुझसे दूर ही रहना। और हाँ, मेरी एक और शर्त है, तुम मेरे लिए हेल्प तो लाओगे, लेकिन उन लोगों से नहीं जिनको तुम जानते हो, बल्कि उससे जिसको मैंने चूज़ किया है। अच्छा ठीक है, जैसा तुम कहते हो मैं वैसा ही करूँगा। मेरी बात सुनकर होम्स ने एक राहत की सांस ली और अपनी आंखें बंद कर लीं। कुछ देर मैं यूं ही चुपचाप होम्स को देखता रहा। वो अपने बिस्तर पर लेटा था और उसका चेहरा कंबल से ढका था। ऐसा लग रहा था मानो वो गहरी नींद में हो। मैं यूं ही कमरे में चक्कर काटने लगा। घूमते घूमते मैं एक मेंटल पीस के पास पहुंचा, जिस पर कई पाइप, तंबाकू की थैलियां, सुइयां, जेब में रखे जाने वाले चाकू, रिवॉल्वर की गोलियां और काफ़ी और छोटा मोटा सामान बिखरा पड़ा था। इन्हीं सारी चीज़ों के बीच में एक छोटा सा स्लाइडिंग ढक्कन वाला काले सफ़ेद रंग का आइवरी बॉक्स रखा था।
ये डिब्बा देखने में बड़ा ही सुंदर था। मैं उसे हाथ में लेकर देखना चाहता था। जैसे ही मैंने उसे उठाने के लिए हाथ आगे किया कि तभी शर्लॉक ज़ोर से चीखा। उसकी आवाज़ इतनी तेज थी कि शायद गली तक भी पहुँच गई होगी। डर के मारे मेरे पसीने छूट गए और रोंगटे खड़े हो गए। मैंने मुड़कर उसकी तरफ़ देखा और पाया कि उसका चेहरा एकदम सफ़ेद पड़ चुका था और उसकी आँखें डर से फटी जा रही थीं। मैं अपने हाथ में वो डिब्बा लिए पत्थर की मूर्ति की तरह चुपचाप खड़ा था। वापस रखो, जल्दी से उसे वापस रखो वॉटसन। मैं कहता हूँ अभी इसी वक्त इसे छोड़ दो। जैसे ही मैंने डिब्बा वापस मेंटल पीस पर रखा, होम्स का सिर पीछे तकिए पर लुढ़क गया और उसने राहत की एक गहरी सांस ली। मैं ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता वॉटसन कि कोई मेरी चीज़ों को हाथ लगाए। तुम्हें पता है मुझे ये बात पसंद नहीं है। तुमने ना मेरी नाक में दम कर दिया है। आखिर तुम एक डॉक्टर हो यार, ऐसे तो तुम किसी भी मरीज को पागल कर दोगे। अब मेहरबानी करके बैठ जाओ और मुझे थोड़ा आराम करने दो। इस छोटी सी बात ने मुझे अपनी ही नज़रों में बड़ा शर्मिंदा कर दिया। शर्लॉक का गुस्सा और पागलपन, उसके बाद मुझे इतनी जली कटी सुनाना, ये सब उसके नॉर्मल बिहेवियर से एकदम उल्टा था और इसी से ये जाहिर हो रहा था कि वो दिमागी तौर पर कितना परेशान था। एक तेज दिमाग इंसान इस हद तक लाचार हो गया था उस बीमारी के कारण। ये बड़े ही अफसोस की बात थी। मैं उदास भाव से काफ़ी देर तक यूँ ही बैठा रहा। मेरे साथ साथ शर्लॉक की नज़र भी घड़ी की तरफ थी और जैसे ही छह बजने को हुए उसने पहले की तरह ही बुखार की हालत में बोलना शुरू किया। वॉटसन, तुम्हारी जेब में कुछ चेंज है? हाँ है। कोई सिल्वर कॉइन है? हाँ, बहुत सारे हैं। हाफ क्राउन कितने हैं? ये पाँच हैं मेरे पास। बहुत कम है, लेकिन कोई बात नहीं, तुम उनको अपनी वॉच पॉकेट में रख लो और बाकी पैसे अपने पैंट की बाईं जेब में। इससे तुम अच्छी तरह से बैलेंस हो जाओगे। और फिर अब गैस जला दो वॉटसन, लेकिन ध्यान रखना गैस आधी से ज़्यादा ना जलने पाए। ध्यान रखना वॉटसन। Thank you. बढ़िया है, बढ़िया है। अरे नहीं, पर्दे मत खींचो। अब थोड़े लेटर और पेपर मेरी टेबल के पास रख दो। Thank you Watson. अब उस मेंटल पीस से थोड़ा कचरा लाओ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वहाँ पर एक चिमटा है, उस छोटे आइवरी के डिब्बे को उस चिमटे से उठा लो। यहाँ कागज़ के साथ रख दो। वेरी गुड, वेरी गुड। अब तुम जाओ और तेरह लोअर बर्क स्ट्रीट से मिस्टर कल्वर्टन स्मिथ को बुलाकर ले आओ। जाओ जल्दी। होम्स का ये प्रलाप सुनकर अब किसी भी डॉक्टर को बुलाकर लाने की मेरी इच्छा नहीं हो रही थी। उसकी दिमागी हालत एकदम भी ठीक नहीं थी और ऐसे में उसे अकेले छोड़ना खतरनाक हो सकता था। लेकिन अब उसने जिस आदमी का नाम लिया था वो बार बार उसे बुलाने की जिद कर रहा था। मैंने उससे कहा, ये नाम तो मैंने पहले कभी नहीं सुना होम्स।
हाँ, शायद नहीं सुना होगा माय डियर वॉटसन, लेकिन तुमको ये जानकर शायद हैरानी होगी कि जिस आदमी के पास इस बीमारी का इलाज है वो कोई डॉक्टर नहीं बल्कि एक प्लांटर है। मिस्टर कल्वर्टन स्मिथ सुमात्रा के रहने वाले हैं, लेकिन आजकल लंदन आए हुए हैं। उनकी प्लांटेशन में जब ये बीमारी फैली थी और दूर दूर तक इसका कोई इलाज नहीं मिला था तो उन्होंने खुद इस बीमारी के बारे में स्टडी की थी। वो बहुत ही मैथडिकल आदमी है और मैं नहीं चाहता था कि तुम छः से पहले उनके पास जाओ, क्योंकि उससे पहले वो तुम्हें अपनी स्टडी मिलती नहीं। अगर तुम उनको यहाँ आने के लिए मना सको तो शायद वो हमें अपने अनुभव से कुछ बता सके। मुझे पूरा यकीन है वो ज़रूर मेरी हेल्प करेंगे।
मैं होम्स की सारी बातें समझ रहा था। यहाँ ये बताने की ज़रूरत नहीं कि बात करते वक्त उसे कितनी तकलीफ हो रही थी। सांस लेने तक में उसे दिक्कत हो रही थी। उसके हाथों की मुट्ठियां भिची हुई थी, जिससे साफ जाहिर था कि वो कितने दर्द से गुजर रहा था। उसके मुंह के पास के निशान और भी ज्यादा उभर आए थे और आंखें बुखार की गर्मी से अंगारों की तरह दहक रही थीं। माथे पर ठंडे पसीने की बूंदें चमक रही थीं।
तुम उससे मेरे बारे में कुछ इस तरह से बात करना ताकि उसे मेरी हालत का अंदाज़ा हो जाए, एक मरते हुए आदमी की हालत का। वाकई में मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि क्यों पूरा का पूरा समुद्र एक सॉलिड सीप की मछली क्यों नहीं बन जाता। वो एक बार में बहुत सारे अंडे जो देती है। अरे मैं अपने ख्यालों में पता नहीं कहाँ भटक रहा हूँ। मेरा दिमाग मेरे कंट्रोल में नहीं है वॉटसन। हाँ तो मैं क्या कह रहा था वॉटसन?
यही कि मुझे कल्वर्टन स्मिथ से बात करनी है, मैंने जवाब दिया।
हाँ याद आया, ये मेरी ज़िंदगी और मौत का सवाल है। उनसे विनती करना वॉटसन। असल में हमारे बीच अच्छे रिश्ते नहीं हैं। उस आदमी का भतीजा बड़ी बुरी तरह से मरा था और उसके पीछे कोई गहरी साजिश थी। मुझे उस बात पर शक हुआ था और इसीलिए वो मुझसे नफरत करता है। लेकिन प्लीज़ वॉटसन, तुम कैसे भी करके उसे यहाँ आने के लिए मना लेना, उससे रिक्वेस्ट करना, उसके पैर पड़ना, लेकिन जैसे भी करके उसे यहाँ ले आना प्लीज़। वही मुझे बचा सकता है।
अरे फिक्र मत करो होम्स, मैं कैसे भी करके उसे ले आऊंगा। अगर नहीं माना तो ज़बरदस्ती कैब में बैठा कर ले आऊंगा।
नहीं नहीं, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे वॉटसन। तुम्हें उससे सिर्फ रिक्वेस्ट करनी है और तुम उसके साथ यहाँ मत आना, कोई भी बहाना बना लेना। ये मत भूलना वॉटसन कि तुमने मेरी जान बचाने का वादा किया है और ये वादा तुम्हें निभाना होगा, इसमें कोई शक नहीं।
कि उन सीप वाली मछलियों के बहुत सारे दुश्मन होते हैं जो इनको समुद्र में फैलने नहीं देते। और तुम और मैं, वॉटसन, हमने अपना काम कर लिया है। तो क्या अब हम इस दुनिया में इस मछली का राज होने दें? नहीं, तुम ये बातें खुद उनको बता देना, ठीक है?
अब और ज़्यादा बोलने से कुछ फ़ायदा नहीं था, इसलिए मैं शर्लॉक को उसके ख्यालों की दुनिया में अकेले छोड़कर बाहर निकल आया। उसने मुझे रूम की चाबी दे दी थी और मैंने खुशी खुशी ये सोचकर चाबी रख ली थी कि अब वो खुद को अंदर लॉक नहीं कर सकता। मिसेज हडसन रूम के बाहर इंतज़ार कर रही थी। वो बहुत ही घबराई हुई थी और रो रही थी। फ्लैट से निकलते वक्त मैंने पीछे से होम्स को अपनी ऊँची पतली आवाज़ में कुछ बड़बड़ाते हुए सुना। जब मैं नीचे गली में कैब का इंतज़ार कर रहा था तो मैंने कोहरे में एक आदमी को अपनी तरफ़ आते हुए देखा। उसने मुझसे पूछा, मिस्टर होम्स अब कैसे हैं सर? ये आदमी स्कॉटलैंड यार्ड का इंस्पेक्टर मॉर्टन था, जो उस वक्त पुलिस की वर्दी की बजाय सिविल ड्रेस में था। हम एक दूसरे को काफ़ी टाइम से जानते थे।
वो बहुत बीमार है इंस्पेक्टर मॉर्टन, हाँ, हमने भी कुछ अफवाहें तो सुनी थी।
मैंने कहा। ये कहकर उसने मेरी तरफ़ देखा और उस वक्त उसके चेहरे पर एक खास तरह के भाव थे। अगर मैं गलत नहीं था तो शायद स्ट्रीट लैंप की रोशनी में मैंने उसके चेहरे पर खुशी की एक झलक देखी थी। तभी एक कैब आकर रुकी और मैं उसमें बैठकर वहाँ से निकल गया। लोअर बर्क स्ट्रीट में कई आलिशान मकान एक कतार में बने हुए थे। ये जगह नॉगिंग हिल और केंसिंगटन के बीच में पड़ती थी। जिस घर में मुझे जाना था, वहाँ पहुंचकर मैं कैब से नीचे उतरा। ये एक पुराने ढंग का बना हुआ घर था। इसमें लोहे की रेलिंग लगी थी और घर का दरवाज़ा काफ़ी बड़ा और मज़बूत था। दरवाजे पर एक बटलर खड़ा था। मेरे पूछने पर उसने कहा, जी हाँ सर, मिस्टर कल्वर्टन स्मिथ अंदर ही हैं। मैं आपका कार्ड उनको दे आता हूँ, डॉक्टर वॉटसन। इतना कहकर वो अंदर चला गया, लेकिन मेरे कार्ड पर लिखा मेरा नाम और टाइटल शायद कल्वर्टन स्मिथ को ज़्यादा इम्प्रेस नहीं कर पाया था, क्योंकि मुझे अंदर से एक तेज़ आवाज़ सुनाई पड़ी थी। कौन है ये आदमी? क्या चाहता है? मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है ना स्टेपल्स कि जब मैं स्टडी में हूँ तो मुझे डिस्टर्ब मत किया करो। इसके बाद बटलर ने धीमी आवाज़ में कुछ कहा और उसके बाद कल्वर्टन स्मिथ की आवाज़ फिर से सुनाई दी। मैंने कहा ना, मैं उस आदमी से मिलना नहीं चाहता हूँ स्टेपल्स। उसे कह दो कि मैं घर पर नहीं हूँ। अगर उसे ज़्यादा ही ज़रूरी काम है तो कल सुबह आकर मिले। मेरे दिमाग में बिस्तर पर पड़े तड़पते हुए होम्स की तस्वीर उभर आई, जो मेरे आने के इंतज़ार में एक एक पल गिन रहा होगा। ये वक्त तमीज़ दिखाने का नहीं था। मेरे सबसे प्यारे दोस्त की ज़िंदगी और मौत का सवाल था। इससे पहले कि बटलर आकर मुझे अपने मालिक का संदेश देता, मैं उसे परे धकेलते हुए कमरे में घुस गया। अंदर फायरप्लेस के पास ही आराम कुर्सी पर एक आदमी बैठा था, जो मुझे देखकर गुस्से से चीखने लगा। उसका चेहरा चौड़ा और रंग पीला था और उसकी ठुड्डी लटकी हुई थी। आँखें छोटी और स्लेटी रंग की थी और आँखों के पपोटे सूजे हुए थे। घनी झाड़ियों जैसी उसकी आईब्रोज थीं।
और उसने अपने गंजे सिर पर वेलवेट की एक छोटी कैप पहनी हुई थी। उसकी खोपड़ी तो काफ़ी बड़ी थी, लेकिन उसका बदन काफ़ी कमज़ोर और छोटा था और कंधे और पीठ थोड़े से झुके हुए थे, मानो उसे बचपन में रिकेट्स की बीमारी हुई हो। वो चिल्लाया, ये क्या तरीका है? इस तरह ज़बरदस्ती मेरे घर में घुस आने का क्या मतलब है? मैंने कहा था ना कि मैं तुमसे कल सुबह मिलूँगा। मैं माफ़ी चाहता हूँ मिस्टर कल्वर्टन स्मिथ, लेकिन बात काफ़ी सीरियस है। मेरे दोस्त मिस्टर शर्लॉक होम्स, मैं अपनी बात पूरी भी नहीं कर पाया था कि मैंने देखा शर्लॉक होम्स का नाम लेते ही उस आदमी के चेहरे का जैसे रंग ही बदल गया। उसका गुस्सा एकदम से छूमंतर हो गया और अब वो काफ़ी सतर्क और परेशान नजर आने लगा। क्या आप होम्स के यहाँ से आए हैं? उसने मुझसे पूछा। जी हाँ, मैं अभी उसी के पास से आ रहा हूँ। क्या हुआ है होम्स को? कैसे हैं वो? वो बहुत ज़्यादा बीमार हैं मिस्टर स्मिथ, और इसीलिए मैं आपके पास आया हूँ। उस आदमी ने मुझे कुर्सी पर बैठने का इशारा किया और खुद भी अपनी कुर्सी पर जाकर बैठ गया। मैंने मेंटल पीस के ऊपर रखे शीशे में उसके चेहरे की एक झलक देखी और मैं कसम खाकर कह सकता था कि उसके चेहरे पर मुझे एक दुष्ट और नफरत से भरी हुई मुस्कुराहट नजर आई थी। लेकिन मैंने अपने दिल को ये कहकर समझा लिया कि शायद उसका चेहरा ही कुछ ऐसा है, क्योंकि जैसे ही वो मेरी तरफ मुड़ा उसके चेहरे के हाव भाव से ऐसा लगा जैसे उसे सच में होम्स की बहुत फिक्र है। उसने कहा, मुझे सुनकर काफ़ी दुख हुआ। मैं होम्स को बस इसलिए जानता हूँ क्योंकि हमारी कुछ बिजनेस डीलिंग्स हुई थी। मैं उनकी और उनके टैलेंट की बड़ी कद्र करता हूँ। वो क्राइम एक्सपर्ट हैं और मैं बीमारियों का एक्सपर्ट हूँ। उनके लिए जैसे उनके क्रिमिनल्स हैं, मेरे लिए वैसे ही बीमारियों के कीटाणु हैं। वो देखिए, वो मेरे कैदी हैं। इन सारे जारों और बोतलों में दुनिया के सबसे खतरनाक बैक्टीरिया मौजूद हैं। इतना कहकर उसने एक साइड टेबल पर एक कतार में रखे जार्स और बॉटल्स की तरफ इशारा किया। जी मिस्टर स्मिथ, और आपकी इस खास नॉलेज के कारण ही मिस्टर होम्स को सिर्फ आपके ऊपर भरोसा है और वो चाहते हैं कि आप उनको देखने आए। वो आपको बहुत मानते हैं और उनको लगता है कि पूरे लंदन में अगर कोई उनकी हेल्प कर सकता है तो वो सिर्फ आप हैं। अपनी तारीफ सुनकर वो आदमी थोड़ा इतराया और उसके गंजे सिर से उसकी कैप फिसलकर फर्श पर गिर गई। फिर उसने पूछा, लेकिन मिस्टर होम्स को ऐसा क्यों लगता है कि मैं उनकी हेल्प करूंगा? क्योंकि आप ईस्टर्न बीमारियों के एक्सपर्ट हैं सर, इसलिए, मैंने कहा। लेकिन उनको ऐसा क्यों लग रहा है कि जो बीमारी उनको हुई है वो ईस्टर्न है? वो इसलिए मिस्टर स्मिथ, क्योंकि कुछ प्रोफेशनल इन्वेस्टिगेशन के सिलसिले में वो डॉक में कुछ चाइनीज सेलर्स के कांटेक्ट में आए थे। अच्छा, तो ये बात है। मुझे लगता है कि मामला इतना भी सीरियस नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। वैसे कब से बीमार हैं मिस्टर होम्स? जी, तीन दिनों से, मैंने कहा। क्या वो बहकी बहकी बातें कर रहे हैं? जी हाँ, कभी कभी। ओहो, फिर तो वाकई मामला गंभीर है। अब ऐसे में अगर उनके बुलाने पर मैं नहीं गया तो ये इंसानियत की बात नहीं होगी। वैसे मेरे काम के दौरान अगर कोई मुझे डिस्टर्ब करता है तो मुझे बहुत तेज़ गुस्सा आता है। लेकिन ये मामला गंभीर है, मिस्टर वॉटसन। मैं अभी इसी वक्त आपके साथ चलता हूँ। तभी मुझे होम्स का वो आदेश याद आ गया जो उसने मुझे दिया था। इसलिए मैंने कहा, लेकिन मुझे अभी कहीं और जाना है। कोई बात नहीं, मैं अकेले चला जाता हूँ। मेरे पास मिस्टर होम्स का एड्रेस मौजूद है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे में वहाँ पहुँच जाऊँगा। मैं जाने के लिए उठ खड़ा हुआ और फिर जब मैं दोबारा होम्स के बेडरूम में गया तो मेरा दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। मुझे पूरा यकीन था कि मेरी गैर हाजिरी में कुछ बुरा हुआ होगा, लेकिन ये देखकर मुझे बड़ी ही तसल्ली मिली कि उसकी हालत अब थोड़ी स्टेबल थी और वो पूरे होशो हवास में लग रहा था। उसने कमज़ोर आवाज़ में मुझसे पूछा, हाँ तो वॉटसन, तुम उससे मिले क्या? हाँ मिला, और वो आ रहा है तुमसे मिलने थोड़ी ही देर में। वैसे तो वो मेरे साथ आना चाहता था, लेकिन तुमने मना किया था, इसलिए मैंने बहाना बना दिया। ये बहुत अच्छा काम किया तुमने वॉटसन। वैसे क्या उसने पूछा था कि मुझे क्या हुआ है? हाँ पूछा था होम्स, और मैंने उसे ईस्ट एंड की चाइनीज़ के बारे में बताया था। बहुत अच्छा किया तुमने वॉटसन, तुमने वाकई एक अच्छे दोस्त का फ़र्ज़ निभाया है। अब तुम जल्दी से यहाँ से गायब हो जाओ। नहीं होम्स, मैं यहीं रुकूंगा ताकि उसकी राय सुन सकूं। हाँ ये बात भी ठीक है, लेकिन मेरे ख्याल से अगर वो मेरे साथ यहाँ अकेला होगा तो वो ज़्यादा खुलकर और ज़्यादा सही राय दे पाएगा। मेरे बेड के सिरहाने एक कमरा है वॉटसन, तुम ऐसा करो वहाँ चले जाओ। लेकिन होम्स, और कोई चारा नहीं है वॉटसन, वो रूम छुपने के लिए नहीं बनाया गया है, लेकिन तुम्हारे वहाँ होने का किसी को शक नहीं होगा। तुम जाओ और वहाँ छुपकर बैठ जाओ। ये कहते कहते होम्स अचानक उठकर अपने बिस्तर पर बैठ गया था और उस वक्त उसके डरावने चेहरे पर एक अजीब सी जिद थी। जल्दी करो वॉटसन, मेरी खातिर प्लीज़ जल्दी से छुप जाओ, और ये याद रखना कि चाहे जो कुछ भी हो जाए तुम्हें बाहर नहीं आना है, ना बोलना है ना हिलना है, बस चुपचाप कान लगाकर सुनते रहना है और किसी भी कीमत पर बाहर नहीं आना है। समझ गए? मेरे कमरे के अंदर जाकर छुपते ही होम्स का शरीर एक बार फिर से निढाल हो गया और वो बिस्तर पर लुढ़क गया और फिर से वही पागलों की तरह ऊटपटांग बड़बड़ाने लगा। मैं जहां छुपा हुआ था वहां से मुझे सब कुछ साफ सुनाई दे रहा था। पहले किसी के सीढ़ियों से ऊपर आने की आहट सुनाई दी, फिर बेडरूम का दरवाज़ा खुला और बंद हो गया, फिर कमरे में किसी के आने की आहट सुनाई दी। लेकिन हैरानी की बात यह थी कि कमरे में काफ़ी देर तक एक लंबी खामोशी छाई रही।
मुझे सिर्फ होम्स के जोर जोर से सांस लेने की आवाज़ें आ रही थीं। मैंने अंदाज़ा लगाया कि जो भी बेडरूम में आया होगा वो ज़रूर होम्स के सिरहाने खड़ा होकर उसे देख रहा होगा। काफ़ी देर बाद आखिरकार खामोशी टूटी। उस आदमी ने जोर से पुकारा, होम्स, होम्स। उसकी आवाज़ ऐसी थी जो किसी गहरी नींद सोने वाले को भी नींद से जगा दे। फिर ऐसा लगा जैसे कोई होम्स को कंधे से पकड़कर हिला रहा हो। फिर होम्स की फुसफुसाती हुई आवाज़ सुनाई दी,
आप आ गए मिस्टर स्मिथ, मुझे लगा था शायद आप नहीं आएंगे।
वो आदमी हंसा और बोला, हाँ, मुझे लगा था मुझे नहीं आना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं आ गया। देखी मेरी महानता होम्स।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप कितने रहम दिल हैं। मैं आपकी स्पेशल नॉलेज की बहुत कद्र करता हूँ।
बेशक तुम्हें वो कद्र करनी चाहिए। ये कितनी खुशकिस्मती की बात है कि लंदन में एक ही इंसान है जो मेरी कद्र करता है। क्या तुम जानते हो होम्स कि तुम्हें हुआ क्या है?
वही हुआ है,
होम्स ने धीरे से कहा। आहा, तो तुम इसके लक्षणों को पहचानते हो?
बहुत अच्छी तरह।
वेरी गुड। ये बात सुनकर मुझे जरा भी हैरानी नहीं हुई होम्स। और अगर ये वाकई वही है तो तुम्हारे लिए ये एकदम बुरी खबर है। बेचारा विक्टर तो चौथे दिन मर गया था। इतना स्ट्रांग, जिंदा दिल और जवान आदमी था वो। और कितनी अजीब बात थी कि उसे यहाँ लंदन में ये एशिया की बीमारी लगी, ऐसी बीमारी जिसके लिए मैंने खास स्टडी की है। कैसा इत्तफाक था ये होम्स। वैसे तुम काफ़ी स्मार्ट हो जो तुमने इस बीमारी को पहचान लिया।
मैं अच्छी तरह जानता हूँ
कि ये तुम्हारा ही किया धरा है। ओहो, तो तुम ये भी जानते हो। वेल, साबित नहीं कर पाओगे किसी तरह भी, लेकिन एक बात मैं तुमसे ज़रूर पूछूंगा, तुम खुद को समझते क्या हो जो मेरे बारे में इस तरह की खबरें फैला रहे हो? और फिर ऊपर से तुर्रा ये कि खुद ही मेरे पास मदद की भीख मांगने आ गए। ये किस तरह का खेल खेल रहे हो होम्स? अब होम्स को सांस लेने में काफी दिक्कत हो रही थी। मुझे उसके जोर जोर से सांसें भरने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। उसने अटकते हुए गले से कहा,
मुझे पानी पानी दो।
तुम्हारा अंत काफी करीब है मेरे दोस्त, लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम अभी मरो, क्योंकि मैं तुम्हें कुछ बताने वाला हूं। इसीलिए तुम्हें पानी जरूर पिलाऊंगा। ये लो। और हाँ, ये बता दूं कि तुम्हारे पास अब ज्यादा वक्त नहीं है। क्या मेरी बात तुम्हें समझ में आ रही है? होम्स अब दर्द से कराह रहा था। उसने फुसफुसाते हुए कहा,
तुम मेरे लिए जो कर सकते हो कर दो। जो हुआ सो हुआ, मैं सब कुछ भूल जाऊंगा, मैं कसम खाता हूँ, लेकिन कैसे भी करके मुझे ठीक कर दो प्लीज़। मैं पिछला सब कुछ भूल जाऊंगा।
क्या भूल जाओगे तुम?
विक्टर सैवेज की मौत के बारे में। तुम्ही ने तो अभी कहा कि वो सब तुमने किया था। मैं ये बात भूल जाऊंगा।
तुम अपनी मर्जी से कुछ भी भूल नहीं सकते और ना ही याद रख सकते हो। मैं तुम्हें विटनेस बॉक्स में नहीं, कॉफिन बॉक्स में देखना चाहता हूं मेरे प्यारे होम्स। और मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता अगर तुम मेरे भतीजे की मौत का राज जान गए हो, क्योंकि यहां अब हम उसकी बात नहीं कर रहे, यहां बात तुम्हारी हो रही है। अच्छा एक बात बताओ होम्स, जो आदमी मुझे बुलाने आया था उसने कहा था कि तुमको ये बीमारी ईस्ट एंड में सेलरों के पास जाने से लगी है।
हाँ, मुझे तो ऐसा ही लगता है।
तुम्हें अपनी अक्ल पर बड़ा ही घमंड है होम्स, है ना? तुम्हें लगता है तुम बहुत ही शातिर हो, लेकिन मैं तुम्हें बता दूं कि इस बार तुम्हारे जैसे शेर को भी सवा शेर मिल गया है। अब तुम जरा अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाओ और सोचो कि ये बीमारी तुम्हें असल में कहां से लगी हो सकती है।
मुझे कुछ नहीं पता स्मिथ, मेरा दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा। प्लीज़ भगवान के लिए मेरी मदद करो।
हाँ, मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूंगा और तुम्हें ये समझने में भी मदद करूंगा कि तुम कहाँ हो और तुम्हारी ये हालत कैसे हुई है। मरने से पहले मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा होम्स।
स्मिथ, प्लीज़ मुझे कोई दवा दे दो जो मुझे इस दर्द से छुटकारा दिला दे।
ये दर्द काफी जानलेवा है ना? बिल्कुल, कुलीज भी मरने से पहले ऐसे ही दर्द से कराहते थे। मुझे लगता है तुम्हारा बदन ऐंठ रहा है, है कि नहीं?
हाँ, मेरा पूरा बदन दर्द से ऐंठ रहा है।
बहुत बढ़िया। अब अगर तुम अच्छी तरह से सुन सकते हो तो सुनो। जब तुम्हारे ये लक्षण शुरू हुए थे तो क्या तुम्हारी जिंदगी में कोई अजीब घटना घटी थी?
नहीं, कुछ भी तो नहीं।
एक बार फिर से सोचो, और अगर सोचने से भी तुम्हें याद ना आए तो मैं तुम्हें याद दिला देता हूं। ये बताओ, क्या तुम्हारे पास पोस्ट से कोई चीज आई थी, जैसे कोई बॉक्स?
पता नहीं, मैं बेहोश हो रहा हूँ। आह।
नहीं होम्स, मैं तुम्हें बेहोश नहीं होने दूंगा। तुम्हें मेरी बात सुननी ही होगी। उसके बाद ऐसी आवाज आई जैसे वो आदमी होम्स को जोर जोर से पकड़कर हिला रहा हो। मेरा मन कर रहा था कि मैं जाकर उस आदमी के सिर पर जोर से किसी चीज से वार करूं, लेकिन मैं मजबूर था और चुपचाप बैठे रहकर सुनने के अलावा और कुछ नहीं कर सकता था। तुम्हें मेरी बात सुननी पड़ेगी होम्स, तुम्हें सुनना ही होगा। तुम्हें वो बॉक्स याद है एक आइवरी बॉक्स जो तुम्हें बुधवार को मिला था। तुमने उसे खोला था, है ना?
हाँ, मैंने उसे खोला था। उसके अंदर एक नुकीली सी स्प्रिंग थी। मुझे लगा किसी ने मेरे साथ मज़ाक किया है।
उस आदमी के झिझोड़ने के कारण होम्स को अब धीरे धीरे होश आ रहा था। मुझे फिर से उस आदमी की आवाज़ सुनाई दी। वो कोई मज़ाक नहीं था, बेवकूफ़ आदमी। तुम्हें अपने किए की कीमत चुकानी ही थी, जो कि तुम अब वाकई चुका रहे हो। किसने कहा था तुम्हें मेरे रास्ते में टांग अड़ाने के लिए? अगर तुम मेरी जासूसी नहीं करते तो शायद मैं भी तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। होम्स की साँसें अब रुक रुक कर चल रही थीं। उसने बड़ी ही तकलीफ़ के साथ कहा,
हाँ, मुझे याद आ गया। वो स्प्रिंग मेरी उंगली में चुभ गई थी और और खून निकल आया था। वो बॉक्स वहाँ टेबल पर रखा है।
हाँ, वाकई वही है बाय गॉड। और अब वो बॉक्स मैं अपने साथ लेकर जाऊँगा। तुम्हारा आखिरी सबूत भी गया होम्स। लेकिन अब जब तुम सच्चाई जान ही चुके हो तो अब ये भी जान लो कि तुम्हारा कत्ल मैंने ही किया है। तुम विक्टर सैवेज के बारे में कुछ ज़्यादा ही जान गए थे और इसीलिए मैंने उसी वक्त तुम्हें भी उसके पास पहुँचाने की ठान ली थी और इसीलिए मैंने वो बॉक्स तुम्हें भेजा था। अब तुम बस कुछ ही देर के मेहमान हो होम्स। मैं यहाँ आराम से बैठकर अपनी आँखों के सामने तुम्हें मरते हुए देखूँगा। होम्स ने कुछ कहना चाहा, लेकिन उसकी आवाज़ इतनी कमज़ोर थी कि कुछ सुनाई नहीं दिया। स्मिथ ने कहा, क्या चाहिए तुम्हें? अच्छा, लैंप जला दूँ? ठीक है, जला देता हूँ, क्योंकि उससे मैं भी तुम्हें अच्छी तरह से देख पाऊँगा। स्मिथ ने लैंप जला दिया और पूरा कमरा रोशनी से भर उठा। फिर उसने होम्स की तरफ़ देखते हुए पूछा, तुम्हारी आखिरी इच्छा पूरी करने में मुझे वाकई बहुत खुशी होगी, इसलिए कुछ और चाहते हो तो वो भी बोल दो। एक माचिस और सिगरेट। ये होम्स की आवाज़ थी, थोड़ी कमज़ोर लेकिन पूरी तरह से नॉर्मल। मैं खुशी और हैरानी से उछल पड़ा। कमरे में थोड़ी देर सन्नाटा छाया रहा और मैंने अनुमान लगाया कि स्मिथ होम्स के बेड के पास खड़े होकर हैरानी से उसे देख रहा होगा। आखिरकार मैंने स्मिथ को बोलते हुए सुना। उसकी आवाज़ रूखी और तेज थी। इसका क्या मतलब है? होम्स ने एकदम नॉर्मल आवाज़ में कहा, बेस्ट एक्टिंग वही है जिसमें इंसान खुद कैरेक्टर में ढल जाए। मैंने तुम्हें संदेश भिजवाया था कि मैं तीन दिनों से भूखा प्यासा हूँ, इसीलिए शायद तुम मेरे ऊपर दया करके यहाँ आए हो। अब खाना पीना तो मैं छोड़ सकता हूँ स्मिथ, लेकिन सिगरेट के बिना रहना मुश्किल है। आह, मेरी प्यारी सिगरेट। फिर मुझे माचिस जलाने की आवाज़ आई। होम्स ने सिगरेट का कश लेते हुए कहा, हाँ, अब काफ़ी अच्छा लग रहा है और शायद मेरे दोस्त भी आ गए हैं। कमरे के बाहर कदमों की आहट सुनाई दी। दरवाज़ा खुला और इंस्पेक्टर मॉर्टन अंदर आया।
होम्स ने उससे कहा, आओ इंस्पेक्टर, सब बढ़िया चल रहा है और ये रहा तुम्हारा गुनहगार। ऑफिसर सतर्क कदमों से आगे बढ़ा और उसने कहा, मिस्टर कलवर्टन स्मिथ, मैं तुम्हें विक्टर सैवेज के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करता हूँ। शर्लॉक ने हंसते हुए कहा, और तुम इसमें एक चार्ज और जोड़ सकते हो इंस्पेक्टर, शर्लॉक को जान से मारने की कोशिश करने का चार्ज। वैसे मिस्टर स्मिथ ने लैंप जलाकर जो सिग्नल दिया था उसके लिए इनका शुक्रिया। और इनके कोट की दाईं जेब में एक छोटा सा डिब्बा होगा, उसे भी निकाल लो, लेकिन जरा ध्यान से निकालना क्योंकि वो डिब्बा काफी खतरनाक है। बढ़िया, और अब इस डिब्बे को यहाँ रख दो, ये ट्रायल में तुम्हारे काम आ सकता है। फिर कमरे में कुछ धक्का मुक्की सी हुई, हथकड़ियों के खनकने और किसी के दर्द से चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी। स्मिथ ने गुस्से से फुंकारते हुए कहा, काफी बढ़िया जाल बिछाया है तुमने होम्स, लेकिन तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे। सुनो इंस्पेक्टर, इस आदमी ने मुझे अपना इलाज कराने के लिए यहाँ बुलाया था। मैं इसके ऊपर रहम खाकर यहाँ आ गया और अब ये नाटक कर रहा है। मैंने इसे कुछ बातें बताई थीं जो अब ये मेरे खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। ये मुझे झूठे केस में फंसाना चाहता है, लेकिन ये चाहे जितने भी झूठ बोल ले, इसके पास ऐसा कोई सबूत नहीं है जो कोर्ट में मेरे खिलाफ जाए। होम्स एकदम से चौंक कर बोला, आहा, मैं अपने प्यारे दोस्त वॉटसन को तो भूल ही गया था। माय डियर वॉटसन, बाहर आ जाओ। मैं तुमसे सौ बार माफी मांगता हूं मेरे दोस्त, लेकिन मैंने तुम्हें कभी भी नजरअंदाज नहीं किया था। मैं पीछे वाले कमरे से निकलकर बाहर आया और होम्स ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, ये हैं डॉक्टर वॉटसन, जिनसे आप आज शाम को ही मिले थे मिस्टर स्मिथ। और वॉटसन, तुम्हारी गाड़ी नीचे ही खड़ी है ना? तो मैं भी तैयार होकर चलता हूँ, शायद पुलिस स्टेशन में मेरी ज़रूरत पड़ेगी। सारे काम निपटाकर देर रात को जब शर्लॉक और मैं अकेले बैठे थे तो उसने सिगरेट का एक कश लेते हुए कहा, तुम तो जानते ही हो वॉटसन, मेरी आदतें थोड़ी अजीब हैं और इसीलिए इस तरह के खतरे उठाना मेरे लिए बाएं हाथ का खेल है। मेरे लिए मिसेस हडसन को इम्प्रेस करना सबसे ज़रूरी था ताकि वो तुमसे संपर्क करें और फिर तुम स्मिथ तक पहुंचो। तुम्हें बुरा तो नहीं लगाना वॉटसन, तुम्हारी खासियत यही है कि तुम दिल के एकदम साफ हो। अगर तुम्हें मेरा राज पता चल जाता तो तुम कभी भी स्मिथ को यहाँ आने के लिए मना नहीं पाते, और वही इस पूरी प्लानिंग का सबसे ज़रूरी पार्ट था। मैं जानता था कि ये सारी उसी आदमी की साजिश थी और मैं ये भी जानता था कि जब उसे पता चलेगा कि वो अपने मकसद में कामयाब हो गया है तो वो मुझे देखने ज़रूर आएगा। लेकिन तुमने अपना ऐसा हाल किया कैसे होम्स? तुम्हारा वो बीमार भयानक चेहरा मैं अभी भी भूल नहीं पा रहा हूं। मैंने कहा, अरे वो तीन दिन भूखे रहने के बाद कोई भी खूबसूरत नहीं लगता वॉटसन, और बाकी मेरे मेकअप का कमाल था। माथे पर वैसलीन, आंखों के नीचे बेलाडोना, गालों पर थोड़ा रूज और होठों पर पपड़ी दिखाने के लिए मोम लगाकर कोई भी एक बीमार इंसान जैसा लग सकता है।
और जहां तक एक्टिंग का सवाल है, उसके ऊपर तो मैं पूरी एक किताब लिख सकता हूं। ऊपर से हाफ क्राउन, सीपदार मछली या ऐसी ही कुछ पागलपन की बातें करके किसी को भी आसानी से बेवकूफ बनाया जा सकता है। लेकिन होम्स, तुमने मुझे अपने पास आने से मना क्यों किया, जबकि तुम्हें कोई इन्फेक्शन था ही नहीं? ये बात तुम पूछ रहे हो वॉटसन? क्या तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारे मेडिकल टैलेंट की तौहीन करूंगा? क्या तुम जैसा काबिल डॉक्टर किसी मरते हुए आदमी की नब्ज और टेम्परेचर नहीं पकड़ सकता? चार गज की दूरी से तो मैं तुम्हें धोखा दे सकता था, लेकिन अगर तुम मेरे पास आते तो क्या तुम्हें पता नहीं चल जाता कि मैं मरवर नहीं रहा था? इसीलिए मैंने तुम्हें अपने पास आने से मना किया था। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो स्मिथ को मेरे पास कौन लेकर आता भला? और हाँ, मैंने वो बॉक्स कभी भी टच किया ही नहीं था। अगर तुम साइड से देखो तो उसके खोलते ही एक खतरनाक सांप के दांत जैसा स्प्रिंग नजर आता है। ये मशीन इतनी चालाकी से बनाई गई है कि बॉक्स खोलते ही उंगली में स्प्रिंग चुभ जाता है और खोलने वाला इस बीमारी का शिकार बन जाता है। बेचारे विक्टर सैवेज ने भी इस बॉक्स को खोला था और वो मौत का शिकार बन गया। तुम तो जानते ही हो वॉटसन, मेरे पास कई तरह की चीजें आती रहती हैं, लेकिन मैं हर पैकेज को पहले बड़े ही ध्यान से देखता हूं, तब जाकर उसे खोलता हूं। मैं जानता था कि स्मिथ अपना गुनाह तभी कबूल कर सकता है जब उसे पूरी तरह से ये यकीन हो जाए कि मैं उसके बिछाए जाल में फंस गया हूं, और मैंने एक सच्चे कलाकार की तरह अपना रोल अच्छी तरह से निभाया। अब वॉटसन, बड़ी मेहरबानी होगी तुम्हारी अगर तुम मुझे मेरा कोट पकड़ा दो, और उसके बाद हम लोग बाहर चलेंगे और सिम्पसन्स में जाकर कुछ बढ़िया सा खाना खाएंगे। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी ही फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अलविदा।